पटना सिटी के दुली घार शनार्थी शिविर के द्यारा शेट से पलायन कर आए बार पीडि शनार्थियों के बीच पटना सिटी कैमा शिकोर से जिजिस अन मेरी अकैडमी के प्रबंधन समू के द्वारा खाद रहा समागरी का वित्तरन किया गया। गौर तलब है कि बार से कई घर तवा हो गए है इसलिए प्रबंधन समू ने उनकी सहायता का संकल्प मन में ले लिया है और लोगों के भी जाकर खाद रहा समागरी बाटी वहीं खाद समागरी पाकर शनासियों के चहरे पर जो मुस्कान एवं संतोष की जलक दिखी वो देख सरपर विद्याले के निदेशक एम्रोस पैट्रिक उपनिदेशक अभिशेक पैट्रिक एवं विद्याले की प्रचारय सहजनता दल युनाइटेज मुल्क की प्रदेश सची पूजा एंशर्मा ने सयुक्त रूप से कहा कि दीन दुखियों के साथ साथ मानक्ता की सेवा ही सची इश्वरी हजेवा है तथा इस भीशन आपादा की घड़ी में हर व्यक्ति को तन मन्धन से इनके आसु पोचने का प्रयास करना चाहिए और यही हर व्यक्ति का कर्तव्य भी है हमारे बहुत से लोग जो बाड़ पीड़ित हैं उनके लिए हम उन्होंने सोचा है कुछ दान पुन दें ताकि उनका पेट भरता रहे और हम लोग हमेशा के तरह बाड़ पीड़ितों को दान पुन गरते हैं उनकी जिन्दगी बनी रहे यह हमारी शुबकामनाय हैं और वो तंदोस से अस्वस्त रहे हम सभी वाकिफ हैं कि बिहार के बहुत सारे इलाकों में बाड़ का पानी घुसने की वज़त से हमारे जितने भी बिहारी भाई बहन हैं उन सारे लोगों के बहुत ही मुसीवत का सा बाइता की जाए और इसे लिए आज हम अपने विद्याले जीजस और मेरी अकैडमी की तरफ से यहां पर पत्ना सिटी स्थित कंगन घाट के पास जो दुरली घाट है वहां पर जो बाड़ पीरित लोग हैं उनके लिए हम लोगों ने यहां पर रहात सामगरी के लिए हैं तो आज हमारे भाई बहनों को जो बाड़ के काहिन जो दिक्कत हुई अनाज लाने में और इनों खाना बनाने में उनका घर जो बाड़ से तबाह हो गया है तो उसी को हम एक समाज से भी होने के नाते प्लस एक समाज का हिस्सा होने के नाते अपने भाई बहनों को छोट साना वित्रनाज हम लोग कर रहे और यहर साल हम लोग अपने संस्ता के तरव से sekali की तरफ से डिफेंट इछ इलाकर में पट्ता में पुरे बिहार में यह य्ये लुव काम करते रहते हैं जोल्ड जुल्री, डाइमंड जुल्री, प्लाटिनम जुल्री, सिल्वर और स्टोन्स की एक संपूर्ण रेंज, जग मुहलाल शिवरतनलाल जुलर्स, पतना सिटी चौक, पतना कुमार होमस आएं और LCD TV, फ्रिज, AC, वाशिंग मशीन और दाइनिंग टेबल जैसे धेर सारे प्रोडक्ट्स आपको मिलेंगे सिल्वर गुमार होमस, गुरु गोविन सिंग पत, चौक, पतना सिटी